हेलो गाइस, फिर से नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइस, इस वीडियो में बताने वाला हूँ ग्रीन प्लाई की पॉइंट को रिडीम करने के लिए बैंक अकाउंट को या PAN Card को ऐड कैसे करते हैं, सबसे आसान तरीका बताऊंगा। गाइस, मैं हूँ हसीबुल, आप देख रहे हो hasibul9rm Technical। अगर आपको जानना है ग्रीन प्लाई पॉइंट को रिडीम करने के लिए बैंक अकाउंट को या PAN Card को ऐड कैसे करते हैं, उसके लिए इस वीडियो की लास्ट एंड तक बने रहे। चलो शुरू करते हैं। उसके लिए प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा।
इस वाला ग्रीन प्लाई एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। ग्रीन प्लाई एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। पॉइंट को रिडीम करने के लिए सबसे नीचे रिडीम वर्ड्स ऑप्शन दिख रहा है, उसमें क्लिक करना है। बैंक डिटेल्स को ऐड करने के लिए नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। पॉइंट को रिडीम करने के लिए बैंक डिटेल्स और PAN Card का डिटेल्स को डालना होगा। उसके बाद I want to buy redeem point ready में क्लिक कर देना है। बैंक डिटेल्स को डालने के लिए बैंक डिटेल्स में क्लिक कर देना है। जो वाला बैंक डिटेल्स को ऐड करना है देख लेना, अगर नहीं दिख रहा है तो नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। उसके बाद येस में क्लिक कर देना है। सबसे पहले बैंक का नाम को डाल देना है। दूसरा नंबर में अकाउंट नंबर को डाल देना है। तीसरा नंबर में भी अकाउंट नंबर को डाल देना है। दोनों में अकाउंट नंबर को डाल देता हूँ। अकाउंट नंबर डालने के बाद आईएफएससी कोड को डाल देना है। दोबारा आईएफएससी कोड को डाल देना है। बैंक डिटेल्स को डालने के बाद टर्म कंडीशन को ऑन करके सबमिट में क्लिक कर देना है। उसके बाद येस में क्लिक कर देना है। उसके बाद बैंक डिटेल्स वेरीफाई दिखाई देगा। उसके बाद कंफर्म में क्लिक कर देना है। बैंक डिटेल्स ऐड सक्सेसफुल दिखाई देगा, उसमें ओके कर देना है। उसके बाद आपका बैंक डिटेल्स ऐड हो जाएगा। जैसा कि मेरा दिख रहा है बैंक डिटेल्स ऐड हो गया है। इधर दिख रहा है PAN Card का डिटेल्स को ऐड करना होगा। अगर आपको PAN Card का डिटेल्स को ऐड करना है बैक कर लेना है। मैं बैक कर लेता हूँ। PAN Card का डिटेल्स को डालने के लिए PAN Card ऑप्शन दिख रहा है, उसमें क्लिक करना है। उसके बाद PAN Card नंबर को डाल देना है। दूसरा वाला में भी PAN Card का नंबर को डाल देना है। तीसरा नंबर में जो PAN Card में नाम है उसको डाल देना है। PAN Card डिटेल डालने के बाद टर्म कंडीशन को ऑन कर लेना है। उसके बाद सबमिट ऑप्शन में क्लिक कर देना है। वेरीफाई कंप्लीट करने के लिए यस में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका PAN Card डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा, जैसा कि मेरा दिख रहा है। उसके बाद कंफर्म ऑप्शन में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका PAN Card details add successful हो जाएगा, जैसा कि मेरा दिख रहा है। ओके में क्लिक कर देना है। जैसा कि दिख रहा है PAN Card डिटेल्स भी कंप्लीट वेरीफाई हो गया है। उसके बाद बैक कर लेता हूँ। बैंक डिटेल्स और PAN Card डिटेल्स भी रेडी हो गया है। उसके बाद एक बार बैक कर लेता हूँ।
पॉइंट को redeem करने के लिए redeem वर्ड्स में क्लिक करना है। इधर स्कीम में दिख रहा है पॉइंट को redeem करने के लिए दो दिन वेट करना पड़ेगा, क्योंकि बैंक डिटेल्स और PAN Card को अभी ऐड किया हूँ। कंप्लीट वेरीफाई होने के लिए दो दिन टाइम लगेगा। पॉइंट को redeem करने के लिए दो दिन वेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों वीडियो को इधर ही ख़त्म करता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूसरा वीडियो मिल जाएगा। Green Ply की पॉइंट को redeem कैसे करते हैं उसके लिए इस वीडियो को देख लेना है। तो दोस्तों Green Ply point को redeem करने के लिए बैंक डिटेल्स और PAN Card को ऐड कैसे करते हैं सबसे आसान तरीका जान गए होंगे। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।